इतिहासकार कहते हैं आर्य लोग मध्य भारत से आए थे, मध्य एशिया से आए थे और भारत में आकर बस गए थे। यहाँ उनके आने से पहले जो लोग रहते थे वो द्रविड़ थे, वो भारत के मूल निवासी थे, जिनको बाद में आदिवासी कहा जाने लगा और tribal कहा जाने लगा। ये लोग अपना धर्म चलाते थे, हर tribe का अपना एक धर्म था। ये मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते थे, Avtaarvad को नहीं मानते थे। ये आर्यों के साथ आए। फिर मुसलमान आए तो इस्लाम आ गया, फिर ईसाई आए तो ईसाइयत आ गई, फिर पारसी आ गए तो यहूदी धर्म आ गया। तो इस देश में अनेक धर्म आए, लेकिन यहाँ के जो मूल निवासी थे उनको आर्यों ने धकेल कर दक्षिण भारत में भेज दिया। आज तक जितने भी आदिवासी हैं वो किसी प्रकार भी अपने को अपना अधिकार छोड़ने को तैयार नहीं हैं। वो कहते हैं ये हमारा देश है, हम यहाँ के मूल निवासी हैं, original residents हम हैं, हमारा देश है, ये सब लोग बाहर से आए हुए हैं। तो आज अगरचे हम Arya हिंदू अस्सी प्रतिशत हैं इस देश में, लेकिन जितना प्रतिशत भी उनका है, और वो भी कम नहीं है आदिवासियों का, आप ज़रा सोचिए, क्या हमारा फ़र्ज़ नहीं बनता है कि हम उनको सम्मान दें, उनका अधिकार दें, उनको ये एहसास होने दें कि ये देश तुम्हारा ही है, तुम्हारे देश ने हमें अपना लिया, हमने तुम्हारा देश अपना लिया, हम खप गए हैं तुम्हारे देश की मिट्टी में, तो तुम हमारे गले लगो, हम तुम्हें आदर देंगे, हम तुम्हें प्यार देंगे। आदिवासियों का सम्मान करना बहुत ज़रूरी है, इस पर विचार कीजिए।